नवरात्रों के दौरान हम गेहूं के आटे की जगह kuttu ka atta इस्तेमाल करते हैं। आज मैं कुट्टू के आटे से बने सैंडविच रेसिपी लाई हूँ। जब आप नवरात्रों में कुछ अलग बनाना चाहें तो ये कुट्टू के आटे से बने सैंडविच ट्राई करें। तो चलिए जल्दी से मेरे channel Indian food made easy को सब्सक्राइब कर लें और हम कुट्टू के आटे के सैंडविच बनाना शुरू करते हैं। सैंडविच बनाने के लिए यहाँ मैंने लिए हैं 3 उबले हुए आलू, जिन्हें छील कर मैं कद्दूकस कर रही हूँ ताकि इनमें लम्स न रह जाएं। एक दूसरे बाउल में मैंने लिया है 1 कप kuttu ka atta. इसमें मैं थोड़ा थोड़ा पानी मिलाकर इसका पतला बैटर बनाऊंगी। पानी थोड़ा थोड़ा करके डालें ताकि इसमें लम्स ना बन पाएं। बढ़िया क्वालिटी के कुट्टू के आटे का रंग इस तरह काफ़ी डार्क सा होता है। मैंने तकरीबन 1.5 कप पानी डाला है, जिसके बाद आप देख सकते हैं कि आटे की कंसिस्टेंसी मैंने कितनी पतली बना ली है। अब इसमें कद्दूकस किए हुए बॉइल्ड आलू डाल दें। इसमें डालें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच या अपने स्वाद अनुसार सेंधा नमक, 1/3 चम्मच काली मिर्ची पाउडर, लगभग 1 चम्मच बारीक काटा हुआ धनिया, 1 बारीक काटी हुई हरी मिर्ची और तकरीबन 3 चम्मच दरदरी पीसी हुई मूंगफली डालकर इन सभी को आपस में अच्छे से मिक्स कर लें। कुट्टू के आटे के सैंडविच बनाने के लिए इस रेसिपी में मैंने जो चीज़ें नवरात्रों के दौरान खाने के लिए सही हों उन्हीं का इस्तेमाल किया है। इन्हें अच्छे से मिक्स करने के लिए मैं इसे और पतला कर रही हूँ, तो मैंने आधा कप पानी और डाला है। कुल मिलाकर कुट्टू के आटे में मैंने 2 कप पानी मिलाया है, जिसके बाद इसकी कंसिस्टेंसी इतनी पतली हो गई है। अब दूसरी तरफ गैस पर पैन या कढ़ाई चढ़ाएं और इसमें डालें 2 चम्मच शुद्ध देसी घी। घी डालकर गैस सिम पर सेट कर दें और इसमें कुट्टू के आटे का मिक्सचर डाल दें। आटे का मिक्सचर डालने के बाद कड़छी लगातार चलाते रहें ताकि लम्स न बन पाएं। अब गैस मीडियम हाई पर सेट करके लगातार कड़छी चलाते हुए मैं आटा पका रही हूँ। अगर ज़रूरत लगे तो एक आध चम्मच देसी घी और डाल सकते हैं। तकरीबन 4-5 मिनट पकाने पर आटा काफ़ी इकट्ठा हो जाएगा। कुट्टू के आटे का बढ़िया डो बन गया है और ये पहले जितना पतला नहीं रहा। अब सैंडविच बनाने के लिए मुझे कुट्टू के आटे का डो सेट करना है, जिसके लिए एक ट्रे या थाली में थोड़ा देसी घी डालकर इसकी अच्छे से ग्रीसिंग कर लें। अब इसमें कुट्टू के आटे का डो डालें और इसे थोड़ा थोड़ा फैलाते हुए हर तरफ से इक्वल मोटाई का कर लें। मैंने इसे लगभग आधा इंच मोटाई का रखा है, क्योंकि जितनी मोटाई डो की रहेगी सैंडविच की मोटाई भी उतनी ही बनकर तैयार होगी।
इसे 12-15 मिनट के लिए पंखे के नीचे या 7-8 मिनट के लिए फ्रिज में रखकर ठंडा कर लें। जितनी देर में ये ठंडा होता है, मैं सैंडविच के साथ सर्व करने के लिए फटाफट से क्रीमी रायता बना लेती हूँ। रायता बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है 1.5 कटोरी दही, जिसे मैं अच्छे से फेंट कर क्रीमी कर रही हूँ। इसमें डालें 1/3 चम्मच व्रत वाला सेंधा नमक, 1/4 चम्मच काली मिर्ची पाउडर, एक बारीक काटी हुई हरी मिर्ची और चॉप किया हुआ एक उबला हुआ आलू डालकर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर दें। मैंने रायते की रेसिपी बहुत ही बेसिक और बहुत आसान बनाई है। लास्ट में मैं इसमें बारीक काटा हुआ 1 चम्मच धनिया डालकर मिला रही हूँ। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर दें और थोड़े से धनिया पत्तों से गार्निश करें। रायता सर्व करने के लिए तैयार है। इतनी देर में कुट्टू के आटे वाला मिक्सचर भी अच्छे से जम गया है, तो मैं इसकी कटिंग करके इसे सैंडविच के शेप में काट लूँगी। जैसा कि मैंने बताया, मैंने इनकी मोटाई लगभग आधा इंच ही रखी है, जो ना ज़्यादा मोटी है और ना ज़्यादा पतली। ये देखिए, कुट्टू के सैंडविच कितने बढ़िया कटे हैं। इन्हें आप इस तरह काटकर 2 से 3 दिन के लिए फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। इन्हें जब सर्व करना हो फ्रिज से निकालकर फ्राई करें और सर्व करें। अब मैं फटाफट से इन्हें फ्राई कर लेती हूँ, जिसके लिए गैस पर पैन गरम करके इसमें थोड़ा सा देसी घी डालें। घी गरम होने पर गैस मीडियम हाई पर सेट करें और इसमें कट किए हुए कुट्टू के सैंडविच डालकर फ्राई करें। इन्हें फ्राई करने में सिर्फ 1-2 मिनट ही लगते हैं। इन्हें पलटकर दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लें। हमें इन्हें बस बाहर की लेयर क्रिस्पी होने तक ही फ्राई करना है। 1.5 से 2 मिनट फ्राई करने पर ये सर्व करने के लिए तैयार हैं। इन्हें अब्सॉर्बिंग पेपर पर निकाल लें ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल अब्सॉर्ब हो जाए। इसी तरह मैं बाकी के भी कुट्टू के सैंडविच फ्राई करके सर्व करने के लिए तैयार कर रही हूँ। जैसा कि मैंने बताया, आप इन्हें कट करके फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। इसलिए टिफ़िन में भेजने के लिए या शाम की चाय के साथ झटपट बनाकर सर्व करने के लिए ये एक परफेक्ट रेसिपी है। इस नवरात्रि आप भी ये टेस्टी कुट्टू के आटे के सैंडविच घर पर बनाएं और इसे रायते के साथ सर्व करें। इसे खाने वाले आपकी तारीफ ज़रूर करेंगे। ऐसी ही और Navratri Special recipes देखने के लिए अभी मेरे channel Indian food made easy को सब्सक्राइब कर लें।